लगातार खब्यों के लिए बेल आइकन दबाईए हमारे साथ जूड़े रहने के लिए न्यूस 29 इंडिया को सब्सक्राइब कीजिए नमस्कार स्वागत आप सभी का न्यूस 29 इंडिया में मैं हूँ आपके साथ प्रियाश शर्मा मनसोर जिले के चंदवासा चावकी के अंतरगत चंदवासा बस स्टैंड पर दोपर को केलाश पजापत नामक यूवक का रवी नामक यूवक का 2000 रुपे के लेंदेन की बाद पर विवाद हो गया इसके बाद केलाश ने चाकु से रवी पर हमला कर उसे खायल कर दिया विवाद की सूचना मिलने के बाद रवी का भतीजा शामलाल भी मौकी पर पाहुचा और हमलावर ने शामलाल पर भी चाकु चला दिया हमले में दोनों काका भतीजे गंबीर रूप से घायल हो गए आननफानन में दोनों को अस्पताल ले गए लेकिन खून जादा बहर जाने के वज़े से रवी पर जावत के लाज के दोरान ही मौध हो गई वही गंबीर घायल शामलाल का उपचार के लिए मनसौर जिला अस्पताल में रैफर कर दिया है आरोपी के लाज को लोगों ने पकड़ कर पुलिस के हवाले कर दिया पुलिस मामली की जाज पिजुटी है प्यूर रूपोट निस 29 इंडिया जैसे मुझे सूचना मिली इसके भाई विनो दुवारा सूचना मिली कि मैरे भाई को चाकू मार दिया प्यास आज लग पक शाड़े दो गहईलो को लाए गया रवी पिता मांगिलाल 24 साल और शामलाल पिताम थीस साल दोनों को लाया गया, दोनों अति गंबीर वे अवस्थाम लाया गया, दोनों के साथ धरदार अतियार से दोनों के शरीर पर वार किये गये थे, रवी के शरीर पर आठ गाहो थे और शामलाल के शरीर पर तीन गाहो थे, जिसमें रवी अतियंत गंबीर था जिसकी इलाज के द विवाद हो था कैयलास कुछ रूपे मांगता था मस्दूरी के पुछ रूपे लेंदेन गिन का विवाद था आपस तना यहां कैलास जो है गाली गलोज करने लगिए तो श्याम लाल ने और वहीं मोके पे उनका बतीजा मुझूदता श्यामलाल वहीं बीज बचाव करने आए तो उसे भी जो है बाहीं बुजा पर और कंदे पर और बाहीं तरफ पेट में चाकू लगा गंबीर चोटे आईए केलास ने रुपियों के लेन देन की बात को लेकर रवी और श्यामलाल के साथ प्राण गहतक चाकू से प्राण गहतक चोटे पहुचाई है इलाज के लिए वहां के उपसरपंच मोके पर अपनी कार से ततकाल इन दोनों का हैलों को लेकर सिविल होस्पिटल शामगर लाए इंडिया के साथ एक देश सारी प्रदेश